Hello hi students welcome to Vinayak Believers classes. So students कल मैंने आपको Fat करवाया था और वो हमारा आधा रह गया था। सो, आज मैं उसका पार्ट सेकंड लेकर आई हूँ जिसमें आपके फंक्शंस ऑफ Fat, वसा की कमी के प्रभाव, अधिकता के प्रभाव और कार्य, ये सब चीज़ें करवाऊंगी मैं आपको। सो, चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। आगे वसा के कार्य। वसा के कार्य में क्या क्या आ जाता है? वसा के कार्य होते हैं आपके ऊर्जा प्रदान करना, ठीक है, ऊर्जा प्रदान करना। उसके अलावा ऊर्जा कितनी मिलती है हमें वसा से? हमें वसा से एक ग्राम Fat से नाइन किलो कैलोरी एनर्जी हमें मिलती है। एक ग्राम Fat अगर हम लेते हैं तो नाइन किलो कैलोरी हमें मिलता है, ये ध्यान रखिएगा। समटाइम्स इस तरह के डेटास पूछ लिए जाते हैं। शरीर के कोमल अंगों को सुरक्षा प्रदान करता है। Fat जो है हमारी बॉडी के नीचे जब ये Fat जमा हो जाता है तो ये हमारे शरीर के जो कोमल अंग, जो भी डेलिकेट पार्ट्स होते हैं, जो ऑर्गन्स होते हैं, डेलिकेट ऑर्गन्स, उनकी चोट से और इन चीज़ों से वो क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। उसके अलावा आपके थर्ड में आ जाता है शरीर के तापमान को भी नियंत्रित करने का काम करता है। वसा में घुलनशील विटामिन, देखिए वसा में ये घुलनशील विटामिन होते हैं ए डी ई के, ये Fat के अंदर घुलनशील विटामिन होते हैं। सो इनकी प्राप्ति का स्रोत क्या है? Fat है, ठीक है। जो विटामिन जो हैं Fat में घुलनशील हैं, जब हम Fat लेते हैं तो वो हमें ए जैसे विटामिन ए डी ई के है तो उसकी भी हमें प्राप्ति हो जाती है। हार्मोन के संश्लेषण में सहायक है। सो स्टूडेंट्स इसमें आ जाता है आपके यौन हार्मोन आ जाते हैं, एड्रीनोकॉर्टिकॉइड्स आदि हार्मोन आ जाते हैं, तो हार्मोन के संश्लेषण में सहायक है। आवश्यक वसीय अम्लों की प्राप्ति में सहायक है। जो फैटी एसिड्स होते हैं, जो असेंशियल फैटी एसिड्स होते हैं, उनकी प्राप्ति में भी ये हेल्प करते हैं। आ, क्योंकि वसा का मैंने आपको बताया था सरलतम इकाई क्या होती है, वसीय अम्ल होती है और ग्लिसरॉल होती है। सो ये वसीय अम्ल प्राप्त करने में भी हमें सहायक होते हैं। उसके अलावा ये क्या करते हैं, हमारे त्वचा को चिकना बनाए रखते हैं, त्वचा को चिकना और कांति में स्वस्थ बनाए रखते हैं। देखिए Fat Fat जो है ये जो हमारी स्किन है उसको शाइन देता है, चिकना बनाता है और स्वस्थ भी बनाता है। पाचन नली में स्नेहक के रूप में कार्य करता है। हमारा जो पाचन नली है जो उसमें ये स्नेहक के रूप में कार्य करता है। मीन्स कि हम कुछ भी चीज़ खाते हैं तो वो इजीली क्या हो जाती है, आगे पहुंच जाती है। पाचन नली में ये क्या करता है, स्नेहक के रूप में कार्य करता है। उसके अलावा आपके इसमें आ जाता है अमाशय में आंत को, आंत मार्ग को क्या करता है, ये चिकना बनाए रखता है। अमाशय में जो हमारे इंटेस्टाइन का जो मार्ग है उसको क्या करता है, ये उसको चिकना बनाए रखता है। तो कमी के प्रभाव में देखते हैं विटामिन सॉरी वसा की कमी में के क्या क्या प्रभाव होते हैं। ऊर्जा में कमी आ जाती है, बिल्कुल वसा हमें क्या करती है, हमें ऊर्जा प्रदान करती है। जब वसा की कमी हो जाती है तो ये क्या हो जाता है, हमें ऊर्जा की भी कमी हो जाती है। सो ऑब्वियस है, जब हम Fat नहीं लेंगे या कम लेंगे या Fat की हमारी बॉडी में कमी हो जाएगी तो हमें ऊर्जा कहाँ से मिलेगी। सो ऊर्जा की भी कमी हो जाती है जब Fat की कमी होती है। फ्राइनोडर्मा, फ्राइनोडर्मा एक तरह की स्किन डिजीज़ है। इसमें क्या होता है, संवेद ग्रंथियां जो होती हैं वो ठीक से कार्य नहीं करती हैं। सो संवेद ग्रंथियों का ठीक से कार्य न करने पर क्या हो जाती है, त्वचा जो होती है वो रूखी सूखी खुरदरी हो जाती है। क्योंकि मैंने आपको कार्य में बताया था कि वसा जो है वो जो त्वचा को क्या करते हैं, कांति में बनाए रखती है, चिकना बनाए रखती है और स्वस्थ बनाए रखती है। लेकिन जब वसा की कमी हो जाती है तो ये जो संवेद ग्रंथियां होती है हमारी, तो ये अच्छे से कार्य नहीं करती हैं। सो त्वचा रूखी सूखी और खुरदरी हो जाती है। ओके, आगे आप क्या रहा है, कोशिकाओं की कार्यक्षमता में कमी आ जाती है। बिल्कुल ठीक बात है, जब वसा की कमी होती है तो हमें ऊर्जा की कमी हो जाती है। जब ऊर्जा की कमी होती है, ऑब्वियस है जो कोशिकाएं होती हैं हमारी उनकी भी कार्यक्षमता में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। क्योंकि कोशिकाओं को भी कार्य करने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है, ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है। और आपके आ जाता है विटामिन ए डी ई के की भी कमी हो जाती है। क्यों हो जाती है विटामिन ए डी ई के की कमी? क्योंकि जो ए डी ई के है वो Fat में डिजॉल्विंग जो विटामिन्स हैं, तो जब Fat की कमी होती है तो इनकी भी कमी हो जाती है, क्योंकि जब हमें Fat ही नहीं मिल रहा तो उसमें घुलनशील विटामिन हमारी बॉडी में कैसे पहुंचेंगे। सो ए डी ई के की भी कमी हो जाती है। ओके, नाउ देखते हैं वसा की अधिकता के क्या प्रभाव होते हैं। जब हमारी बॉडी में Fat की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, अधिक हो जाता है Fat, सो उसका क्या प्रभाव पड़ता है? उसका प्रभाव ये पड़ता है कि मोटापा आ जाता है। बिल्कुल सही बात है, Fat क्या करता है हमारी बॉडी में कहीं कहीं जाकर वो जमा हो जाता है। सो ये स्थिति जो होती है वो मोटापे की स्थिति हो जाती है। ठीक है, उसके अलावा मधुमेह हो जाता है, मीन्स की डायबिटीज़ हो जाता है अगर ज़्यादा मात्रा में हम वसा लेते हैं, क्योंकि मोटापा होने से डायबिटीज़ भी हो जाता है और वसा की अधिकता ज़्यादा होगी तब भी डायबिटीज़ होता है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से कॉरिलेट करते हैं। हृदय रोग, हृदय रोग भी होता है, हार्ट डिजीज़ हो जाती है, क्योंकि Fat जो होता है आपके इसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है। जब हम ज़्यादा Fat लेते हैं, ब्लड में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ने से कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो हमारी जो ब्लड आर्टरीज होती हैं उनकी आंतरिक दीवारें जो इंटरनल वॉल्स होती हैं उनके अंदर वो क्या हो जाता है, जमा होने लगता है, जिसकी वजह से एथेरोस्क्लेरोसिस, हृदय रोग को एथेरो एथेरोस्क्लेरोसिस के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये स्थिति हो जाती है।
एथेरोस्क्लेरोसिस, ध्यान रखिएगा, हृदय रोग को इस नाम से जाना जाता है। एथेरोस्क्लेरोसिस की स्थिति क्या होती है? जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से जो रक्त कोलेस्ट्रॉल है वो रक्त धमनियों में की आंतरिक दीवारों पर जमा हो जाता है। तो ये स्थिति होती है एथेरोस्क्लेरोसिस की। मधुमेह हो जाता है, मोटापा हो जाता है। सो, एक बात और है इसमें स्टूडेंट्स, जब वसा को हम ज़्यादा देर तक गर्म करते हैं तब इसमें से एक तीव्र गंध वाला पदार्थ निकलता है जिसको एक्रोलिन बोलते हैं, और ये एक विषाक्त पदार्थ होता है। ये आप नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है, <clears throat> क्योंकि ये इसी से रिलेटेड था तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। उसके अलावा इसमें और एक चीज़ और आती है, हाइड्रोजनीकरण। हाइड्रोजनीकरण होता है असंतृप्त जो वसा होती है, जो वसा जिस जो 20 डिग्री सेल्सियस पर संघनित नहीं होती उसको असंतृप्त वसा बोलते हैं। उसको संतृप्त वसा में चेंज करने के लिए क्या किया जाता है, उसमें हाइड्रोजन प्रविष्ट करवाई जाती है, ठीक है। तो वो आपके आ जाता है हाइड्रोजनीकरण। सो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। सो स्टूडेंट्स, आज हमारा वसा का टॉपिक जो है वो ख़त्म होता है यहीं पर Part2 में। तो मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। So God bless you all, bye.